हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग सभी माताओं भाई बहनों को मेरा प्यार भरा राम राम, यानी कि सुनीता का। तो आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। तो फ्रेंड्स, अभी है सुबह का समय और सुबह में हमारी जो है झाड़ू लग रही है आंगन की। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, आज हमारी ना आंगन की झाड़ू से ही शुरुआत हो रही है। तो आप लोग बने रहिएगा और आप लोगों को दिखाती हूँ कि आज मैं क्या क्या करती हूँ सुबह से लेकर के दोपहर या फिर शाम तक। तो सारी ब्लॉग आप लोगों तक शेयर जो है वो करूँगी फ्रेंड्स। और सुबह का मेरा आग जो है यहाँ पर देख सकते हैं जल चुका था, लेकिन आप लोगों को आज की जो आग जला रही थी वो मैं शेयर नहीं की फ्रेंड्स। उसके बाद मैं यहाँ पर सा झाड़ू लगाने में लगी हुई थी और बर्तन भी साफ नहीं की थी मैं, अंदर का लगाई थी झाड़ू और बाहर का बाकी पूरा काम बाकी रह गए थे और आग बस जलाई हुई थी। तो मेरा झाड़ू करना भी कंप्लीट हो चुका था। उसके बाद में मैं यहाँ पर बर्तन मांजने आ गई थी, लेकिन क्या हुआ ना, जिस टाइम पे मैं मांजने लगी थी उस टाइम पे कॉल आ गए थे वहाँ मम्मी के घर से। तो छोटी के पापा जी बातें करने लगे थे और हम मांजने लगे थे। जब स्टार्ट कर लिए थे मांजने के लिए उसी टाइम पे आए हुए थे। तो बच्चे, दोनों बच्चे वही हैं, इसलिए बात करना बहुत ज़रूरी हो गया है, इसलिए वो बात करने लगे। उतने में मैं मांज ली थी फ्रेंड्स पूरा और रगड़ भी ली थी पानी से एक बार। उसके बाद अभी जो है ना मैं धोने लगी थी, उस टाइम पे आप लोगों को दिखा रहे हैं। तो मेरा बर्तन भी साफ हो चुका है, ये देख सकते हैं फ्रेंड्स। उसके बाद में ना मेरा आग भी जल चुका था। उसके बाद मैं आग के पास आ गई थी और आज बना रही हूँ फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं भिंडी, आलू और टमाटर, जो कि छोटा वाला टमाटर है जिसको गांव वाले बोलते हैं बिलती, तो वही वाला टमाटर है। तो ये टमाटर बहुत ज़्यादा खट्टा भी लगता है बहुत जल्दी, तो उसी के साथ में बना रहे हैं हम लोग। अच्छा लगता है भिंडी जब वो क्या बोलते हैं थोड़ा सा मीठा मीठा लगता है ना भिंडी, तो उसके साथ में इसको डाल देते हैं तो अच्छा लगता है। और मार्केट का टमाटर जो है ना वो थोड़ा सा मीठा जैसे लगता है, उतना खट्टा नहीं लगता है, इसीलिए उसको डाल करके बना रही थी मैं। तो मेरा सब्जी जो है ना वो भुना चुका था और मैं जो हल्दी पीस के रखी थी सिल्वर से, तो उसी को डाल दी हूँ यहाँ पर। और उसमें देखिए खाना पका करके रखी हुई हूँ मैं हम लोगों के लिए। तो उसके पापा जी ना बात किए फ्रेंड्स, उसके बाद में ना चले गए हैं बच्चे लोगों को लेने के लिए, क्योंकि हम लोगों को भी अच्छा नहीं लग रहा था फ्रेंड्स। ये तीन दिन हम लोग ना जैसे तैसे तो गुजार लिए बिना बच्चों के, बहुत ही मुश्किल होता है क्योंकि छोटे बच्चे को हम लोग कहीं भी नहीं छोड़ करके गए हुए थे, इसीलिए। तो देखिए हमारा सब्जी भी पक चुका है इस तरीके से, भिंडी, आलू और टमाटर। उसके बाद में ना हम लोग एक ही बार खाना पीना खाने के बाद जो है ना दोपहर का टाइम हो चुके थे, लगभग एक बज गए थे, उसके बाद में ही आप लोगों से मिल रही हूँ। तो इस टाइम पे ना बच्चे लोग सारे लोग आ गए थे, क्योंकि उसके पापा जी सुबह बिना खाना पीना खाए चले गए थे लेने के लिए। हम लोगों को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था दो जन घर पे रह करके बिना बच्चे का। बड़ी वाली तो कहीं भी रहती तो उतना हम लोगों को नहीं उचित रहता है, लेकिन जब छोटी घर पे नहीं रहती है ना तब हमें बहुत ही बुरा लगता है, एकदम कैसे लगता है उसके बगैर घर जो है ना पूरा सुना सुना सा लगता है। तो वो लोग आ गए थे यहाँ और हम अपना काम जो है वो स्टार्ट कर लिए थे खाना पीना खाने के बाद में। तो आज मैं ना सारे घर का जब मतलब ऊपर का झाड़ू लगाऊंगी और मेरा किचन जो है उसको साफ भी करूँगी फ्रेंड्स। तो हमारे यहाँ तो अभी छः सात दिन हो गए थे लाइट नहीं थे, तो आज आया था, लेकिन मैं सोची आया है तो थोड़ी सी इधर का भी आप लोगों को दिखा देती हूँ। जैसे बनाना स्टार्ट की वैसे कट गया। उसके बाद में ना वैसे ही मोबाइल के टॉर्च के माध्यम से यहाँ पर मैं झाड़ू लगाई ऊपर का और नीचे का भी मैं लगा लगा रही हूँ, देख सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा जो है ना जाले माटे ऊपर में हो जाते हैं, क्योंकि आग भी जलती है यहाँ तो काला काला ऊपर में, तो उसी की वजह से जो है पूरा डस्ट निकल रहा है धूल धूल जैसा। तो उसी को भी झाड़ू लगा लेती हूँ। उसके बाद यहाँ का जो है पूरा लिपाई करूँगी फ्रेंड्स। तो झाड़ू लगाने के बाद जो है ना लाइट आया था, ये देख सकते हैं। तो आए लाइट, उसके बाद में ही मैं लिपाई करने के लिए शुरू कर दी। जब लाइट नहीं था उस टाइम पे मैं जो है अलमारी मेरा है उसको साफ की थी, अलमारी को पुताई कर दी थी जब लाइट नहीं था उसी टाइम पे, जो कि आप लोगों तक शेयर उसको नहीं की, क्योंकि अंधकार दिख रहा था ना, इसलिए हमें भी बनाने का मन नहीं किया। तो थोड़ा सा बस हमने बनाया, झाड़ू लगा रही थी उसी को बस। तो यहाँ पर मैं सफ़ेद mitti से पुताई कर दे रही हूँ थोड़ा सा चूल्हे के पीछे का, क्योंकि जब आग जलाते हैं ना तो थोड़ा सा धुआं में काला हो ही जाता है, और लकड़ी आग से उतना जल्दी काला नहीं होता जितना कोयला आग से होता है, क्योंकि कोयला आग में बहुत ज़्यादा जो है ना धुआं निकलता है, इसीलिए। तो आज हम ना अपने चूल्हे को भी सफ़ेद mitti से पोत दे रहे हैं, क्योंकि अंदर के चूल्हे पे ज़्यादा यूज नहीं करते हैं। जब अभी बच्चे लोग नहीं थे तब हम लोग यूज कर रहे थे, क्योंकि हम लोगों का खाना ना दोनों टाइम पे नहीं पकता था, सिर्फ एक टाइम पे पकता था। बच्चे लोग नहीं थे तो हम लोग ठीक से खाना भी नहीं खाते थे, क्योंकि जब भी खाना खाने को बैठते थे तब भी याद आता था क्योंकि हमारी छोटी जो है ना खाते समय में आ जाती थी खाने के लिए, इसीलिए। तो देखिए हमारा अलमारी सूख भी चुका है और सूख भी रहा है, ये देखिए पोत दी हूँ उसको।
तो यही बस पकाते थे जब नहीं थे बच्चे लोग तब। तो कुछ हो गया सब्ज़ी नहीं रहेगा, खाना रहेगा तो उसी को पका लेते थे बस। और कोयला बहुत कम जलाते थे, इसी जो चूल्हा जो दिख रहा है ना लकड़ी वाला, उसी में पका लेते थे और खाते थे दोनों। लेकिन अब से जो है पुताई कर दे रही हूँ, उसके बाद में बाहर का ही ज़्यादा चूल्हा जो है यूज़ होता है गर्मियों के दिनों में, क्योंकि कोयला आग बहुत ज़्यादा सेकता है तो हमें भी सहन नहीं होती है, इसीलिए हम अंदर पे नहीं बनाते हैं गर्मियों के दिन में, बाहर ही बनाते हैं। तो आज जो है ना इस पिंडे को भी मैं पुताई कर दूंगी सफ़ेद mitti से। और यहाँ पर सिलवट रखे रहती हूँ तो हल्दी पीसती हूँ ना, वो छिटक जाता है पूरा दीवार पे, तो उसी को मैं पुताई कर दी सफ़ेद mitti से। और पूरे घर की मैं जो है ना फर्श की लिपाई करने वाली हूँ, क्योंकि नवरातन की क्या बोलते हैं ठंडाई भी पहुँच पहुँच गया है, नौ दिन कंप्लीट होने ही वाला है, तो सारे घर की साफ़ सफाई होना ज़रूरी है। यहाँ पर हमारी छोटी जो है ना आगे पीछे हो रही थी, कहती है इसमें चढ़ूंगी मैं भी लिपूंगी ऐसे करके, तो उसी को मैं हटा रही थी उधर से इधर। और देखिए हमारा सफ़ेद mitti में पुताई जो है ना वो कंप्लीट हो चुका है हमारी पिंडे की। और मैंने कुछ भी ड्रेसिंग नहीं बनाया है, बिल्कुल सिंपल सी लिपाई की है। उसके बाद में ना यहाँ पर देखिए ज़मीन को मैं पुताई करने में लगी हुई हूँ। तो आज ना मैं कुछ अलग तरीके से ज़मीन को पुताई कर रही हूँ, तो आप सभी को कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताइएगा। और वीडियो के एंड तक देखिएगा और फुल लुक देखिएगा, सूखने के बाद बहुत ही प्यारा लगता है। और अभी तो कच्चा है इसलिए उतना अच्छा नहीं लग रहा है, और लाइट भी इतना अच्छा नहीं है कि मतलब पूरा साफ साफ एकदम दिखाई दे, नहीं है लाइट ठीक से। आज की ये छोटी सी वीडियो फ्रेंड्स आप सभी को यदि पसंद आए तो प्लीज़ आप सभी ना शेयर लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। और किनारे किनारे का पूरा मैं सफ़ेद mitti से दी हुई हूँ, जो मैं आप लोगों को दिखाई थी। छः सात दिन हो गया जो कि किनारे किनारे का मैं की थी सफ़ेद mitti से, क्योंकि मुझे लिपाई करना था, लेकिन उस दिन से तो लाइट जो है गायब हो गई, था ही नहीं, इसीलिए नहीं कर पाई थी। तो किनारे किनारे का सफ़ेद mitti जैसा की थी वैसा ही था, तो इसको भी मतलब सफ़ेद mitti को रहने दी हूँ किनारे किनारे। उसके बाद में जो है इधर का पुताई कर दे रही हूँ किनारे किनारे साइड का। तो अभी तो हमारा किचन बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन सूखने के बाद जो है ना पता चलेगा।
और आप सभी को दिल से शुक्रिया फ्रेंड्स, हमें इतनी सपोर्ट करने के लिए, अपना बेशकीमती टाइम देने के लिए, क्योंकि हमारे पास तो आप लोगों के लिए कहने के लिए ना कुछ शब्द ही नहीं निकलता, जितना भी बोले सारा का सारा कम ही पड़ जाता है। क्या बोले, कैसे शुक्रिया अदा करें, समझ में नहीं आता है। इसीलिए आप सभी को दिल से शुक्रिया हमें इतना समय देने के लिए और हमें प्यार और सपोर्ट देने के लिए। तो हमारा किचन का देखिए लिपाई हो चुका है और फुल लुक कुछ इस तरीके से है। तो आज का वीडियो जो है ना, इसी वीडियो के साथ जो है मैं समाप्त करने वाली हूँ। तो मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में।